श्री गणेशाय नमः नमः संस्कृताय। गजाननं भूतगणादिसेवितं कपित्थजम्बूफलचारुभक्षणम् उमासुतं शोकविनाशकारकं नमामि विघ्नेश्वरपादपङ्कजम्। या कुन्देन्दुतुषारहार धवला या शुभ्रवस्त्रावृता या वीणावरदण्डमण्डितकरा या श्वेतपद्मासना या ब्रह्माच्युतशङ्करः <clears throat> प्रभृतिभिर्देवैः सदा वन्दिता सा मां पातु सरस्वती भगवती निःशेषजाड्यापहा। शुक्लां ब्रह्मविचारसार परमां माद्यं जगद्व्यापिनीं वीणापुस्तकधारिणीम् अवध्यां जाड्यान्धकारापहां हस्ते स्फाटिकमालिकां विदधतीं पद्मासने संस्थितां वंदे तां परमेश्वरीं भगवतीं बुद्धिप्रदां शारदां। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणीं विद्यारंभं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। सभी लोगों को नमस्कार। आयुष्मान भव, दिग्विजय भव, चिरंजीव शुभ कीर्तिमान भव। दिलीप प्रजापति, सरिता यादव, रागिनी प्रजापति, मनीषा भारती, रविंद्र कुमार, पूर्णिमा सिंह और जो भी सभी लोग हैं, सभी लोगों को नमस्कार। सभी लोग लिंक को शेयर कर दें, सभी लोग क्लास में शेयर जरूर कर दें। एक बार ऑडियो वीडियो क्लियर है कि नहीं इसको जरूर कंफर्म करा दीजिएगा। I think हमारे यहाँ सब कुछ सही जा रहा है। तो चलिए आज हम सभी लोग हिंदी के इस सेशन में प्रारंभ करते हैं। सबसे पहला प्रश्न, तो सबसे पहला प्रश्न है आपके सामने कि भारत वर्ष में हिंदी को आप किस वर्ग में रखेंगे। अगर हम यहाँ बात करें भारतवर्ष की, तो यहाँ पे अगर आप हिंदी को रखना चाहते हैं तो किस में रखना चाहते हैं बताइए। भारतवर्ष में हिंदी को आप किस वर्ग में रखेंगे? सबसे पहला क्वेश्चन, और सबसे पहले प्रश्न का सबसे पहला उत्तर आएगा राजभाषा या राष्ट्रभाषा। ध्यान देना, तकनीकी भाषा तो है नहीं, विभाषा भी नहीं है, राष्ट्रभाषा भी नहीं, राजभाषा ये सही है। एक फर्स्ट नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ए। आपको पता होगा हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, आप सभी लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा कि हिंदी दिवस कब मनाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न संख्या दूसरा। इस इनमें से अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? जो अशुद्ध वर्तनी वाला हो आपको वह पकड़ना है कौन सा है। महत्व, वाल्मीकि और पैतृक और सन्यासी, इसमें से देखो कौन सा अशुद्ध है, इसको आपको पकड़ना है। सबसे जो करेक्ट उत्तर है उसको आप पकड़ के बताइएगा। अभी कुछ दिन पहले इसका शुद्ध रूप में हम लोग लेकर के आए थे। आ, बिल्कुल अच्छा है, सब कुछ अच्छा है, धन्यवाद। क्लियर है तो चौदह सितंबर उत्तर आ रहा, दस जनवरी थोड़ी ना, चौदह सितंबर है। ठीक है, हाँ सही बताओ, झूठ क्यों बता रहे हो, गलत बता रहे थे ना। चलो ठीक है, बिल्कुल सही है। हाँ, विश्व हिंदी दिवस अभी कल जो है मनाया गया, वो अलग बात है। अभी हिंदी दिवस क्या था, वो चौदह ही था। चलिए, तो सबसे बेहतरीन आंसर आप लोगों का। अशुद्ध वर्तनी वाला इसमें से कौन दे रहे हैं? महत्व, वाल्मीकि या फिर पैतृक या सन्यासी। सन्यासी में ध्यान देना, यहाँ पर एक और बिंदी रहेगा तब यह शुद्ध होगा, अर्थात डी इनकरेक्ट था यहाँ पर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, जलमग्न, जलमग्न में समास कौन सा होगा? जलमग्न में कौन सा समास होगा ये बताना। द्वंद्व, अव्ययी भाव, तत्पुरुष या फिर कर्मधारय समास। जल्दी से देखो और उत्तर एक एक करते चलो। जलमग्न, तो जलमग्न में क्या हो जाएगा? ठीक, तो जल में मग्न वाली बात आएगी निश्चित तरीके से। यह मे पे पर सप्तमी वाले में जा रहा, सप्तमी तत्पुरुष। द्वंद्व तो है नहीं, अव्ययी भाव समास भी नहीं है, कर्मधारय भी नहीं समास है, और यहाँ पर हो जाएगा आपका तत्पुरुष समास। नेक्स्ट क्वेश्चन लीजिएगा। क्वेश्चन है आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? कौन सी ऐसी भाषा है जो देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? जैसे हिंदी लिखा जाता है उस तरीके से लिखा जाता है। प्रश्न संख्या चार, उत्तर क्या आएगा? क्या आएगा देवनागरी में? हाँ बिल्कुल बिल्कुल इस तरीके से लिखा जाता है, बहुत अच्छा। और आप संस्कृत की क्लास में नहीं आ रही हैं, कल संस्कृत की क्लास चार बजे हुई थी, आप उसमें भी नहीं आई थी, क्यों? आगे देखते रहें, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सभी लोग शेयर जरूर कर दीजिए। निम्नलिखित में से कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? तो वह है मराठी। ठीक है, मराठी को हम लोग देवनागरी लिपि में, जैसे ऐसे हिंदी वगैरह लिखा जाता है, इस लिपि में हम उसको लिखते हैं। तो यहाँ से यह आपका राइट आंसर हो जाएगा आपका क्या, सी। ठीक है, कुछ चीजें जो नई मिले उसको आप नोट करते चलिए, सीखते चलिए, वो एक दो दिन में धीरे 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 जब दो चार बार आएगा तो अपने आप याद हो जाएगा। ब्रजबुली नाम से जानी जाती है, ब्रजबुली यह किस नाम से जानी जाती है? देखो, पंजाबी, मराठी, गुजराती या पुरानी बंगला। ठीक, किसको जानते हैं? प्रश्न संख्या पांच, उत्तर क्या आएगा? पुरानी बांग्ला। जो पुरानी बंगला है उसको हम ब्रजबुली के नाम से भी जानते हैं, तो इसको रटिए, याद रखिए। आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? आज कुछ इसमें दिक्कत आया जिसकी वजह से कुछ क्वेश्चन रिपीटेड दिखाई देंगे आप लोगों को। ठीक है, कुछ क्वेश्चन जो है वो रिपीटेड हो गए हैं। अभी हमको भी पूरी तरीके से याद नहीं कौन कौन से क्वेश्चन, पाँच सात क्वेश्चन होंगे करीब, कम से कम हमको लग रहा है, तो या फिर पाँच सात नहीं होंगे, छः सात आठ दस के अंदर ही होगा, जो भी होगा कुछ रिपीटेड आ गया है। तो इसमें ध्यान दीजिएगा, दो बार वो चला आया है, वो पकड़ में नहीं आया कि कहाँ से कहाँ तक पहुंच गया, पूरा खराब हो जाता है। इससे अच्छा हम कहें चलो कोई बात नहीं। तो इसमें देवनागरी लिपि में अभी भी आप लोगों ने बताया कि मराठी, ठीक है, क्या है मराठी। जो आपका क्वेश्चन आ रहा है सामने तुरंत आप उसको फिर से कर दीजिए और कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतवर्ष में हिंदी को आप किस वर्ग में रखेंगे? तो यहाँ पे आप अभी भी देखे हैं राजभाषा में रखेंगे। किस में रखेंगे? राजभाषा में। देखो ये भी क्वेश्चन अभी आज ही आया था, ठीक।
वर्तनी की दृष्टि से शब्द का चयन कीजिए, वर्तनी की दृष्टि से शब्द का चयन कीजिए, सही जो दृश्य शब्द का चयन कीजिए। अब मतलब इसमें से कौन सही शुद्ध होगा वही चयन करोगे, अशुद्ध तो करोगे नहीं। यहाँ पे लिखना चाहिए बल्कि शुद्ध शब्द है ना, वर्तनी दृष्टि से जो सही शब्द है शुद्ध होगा उसको चयन कीजिए। अनुग्रहित ऐसा या ऐसा या ऐसा या ऐसा, आप ए बी सी डी में से देख लीजिए कि कौन सा आपके लिए सूटेबल पड़ रहा है, कौन सा अच्छा है, उसी को आप लोग करिएगा। ठीक है, चलिए इस प्रश्न का उत्तर दीजिए। हाँ हाँ बिल्कुल, रिवीजन बीच में आप उसको उस तरीके से ले, लेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, उस पर कोई क्लास अभी नहीं हो रही है, इस पर अभी आप लोग सभी लोग क्लास करते रहें, सभी लोग शेयर करें, लाइक करें, शेयर भी करें। बिल्कुल सही आ रहा है, स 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 कर रहे हैं और उत्तर यहाँ पे है बी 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 में, और उत्तर कर रहे हैं स स स स में, लिख रही हैं अनुग्रहित और उत्तर कर रहे हैं से से स स। इसका क्या मतलब, बी में आंसर है भाई, देखो जो आप लिखो बी में आंसर है। ठीक है, तो क्या हो जाएगा राइट आंसर बी हो जाएगा। यह गृहित वाली होता है, और ये देख रहे हो ना ए और ये दोनों सेम ही छप गया है, नहीं नहीं इसमें ह्रस्व इसमें दीर्घ है। फिलहाल ये सब गलत भी हैं, सब गलत हैं। क्या होगा, बी आपका करेक्ट है, लिखी आप अनुग्रहित ही हैं लेकिन उसका सी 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 डाल दी हैं आप, थोड़ा ध्यान दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन में वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध कौन सा है, वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शुद्ध होगा। सभी लोग शेयर करें, लाइक करें, जितने भी लोग हैं सभी लोग शेयर करें। नारायण श्रीहरि, अभी लाइक भी नहीं हुआ है पर्याप्त। वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध कौन सा है, नरक, नर्क, नक या जो भी लिखा है, अब बताओ इसमें से कौन सा शुद्ध होगा। ऐसे क्वेश्चन, ये सब ऐसे हैं क्वेश्चन जो रिपीटेड होते हैं। ये नर्क होता है या नरक होता है, ये दोनों में से आप पकड़ लोगे समझ में आ जाएगा कि अब क्या होगा। ज्यादातर लोग इसमें किस पे जाएंगे, किस पे जाएंगे भाई, नर्क होता है या नरक होता है, थोड़ा सा आप उसको देखें। बी वाले जा रहे हैं ना, सभी लोग बी वाले जा रहे हैं। नर्क होता है कि नरक होता है, स्वर्ग नरक, स्वर्ग नरक नहीं, नरक नहीं होता, नरक होता है, नरक, नरक नहीं होता है। नर्तकी वाला नहीं, ये नहीं होना चाहिए आपका, ए ही करेक्ट करो, ए सही है, नरक शुद्ध यही है, नर्क नहीं है। नक नर्क, नर्क में आप लोग सस्पेंशन डाल दिए, सभी लोग बी पे जा रहे हो, लेकिन ए, ए पे ही है, ए लगाइए, हम बिल्कुल श्योर हैं ए पे ही है। ठीक है, हुंदाड़ी बोली जाती है कहाँ, सभी लोग बताएं, हुंदाड़ी, हाँ नरक करेक्ट है बिल्कुल, अभी आप सही आए हो, ए ही करेक्ट था। गुड आफ्टरनून जी सभी लोगों को नमस्कार।
आगे देखना, सभी लोग अभी भी लाइक लाइक वगैरह क्यों नहीं कर रहे? आज लाइक नहीं भाग रहा है कि हम रिफ्रेश कर लें एक बार, देखें कहीं ऐसा तो नहीं कि संख्या बढ़ी हो, हमको दिख नहीं रही है। हम्म चलिए भाई, वास्तव में नहीं बढ़ी है, सब जो है वही है। ठीक, तो हुंदाड़ी कहाँ पे है? प्रश्न संख्या दस, उत्तर क्या करोगे? हुंदाड़ी के बारे में आप बताओ कहाँ करोगे? तो लोग बोले कि यह पूर्वी राजस्थान में है। जो पूर्वी राजस्थान का मतलब जो आगरा से सटा हुआ है ना, हुंदाड़ी, ये है, लोकल भाषा होगी वहां की। ये लो, बहुत अच्छा क्वेश्चन, समास पूछा है किसमें? ब्रजपाणी या वज्रपाणी, क्या होना चाहिए? छपा ऐसा है, आ, क्या होना चाहिए आप बताओ? वज्रपाणी, ब्रज नहीं वज्र होना चाहिए। क्या होना चाहिए? वज्रपाणी, जिसके हाथ में वज्र हो, ठीक ऐसा। कैसे नहीं पता ना बेटा, कहीं और ध्यान कहीं और लगाओ होगे, ध्यान लगाओ सही जगह पे, सही होगा। देखो इस क्वेश्चन को करते हैं, क्या हो जाएगा? वज्रपाणी बहुव्रीहि समास है, ठीक है, जिसके हाथ में क्या हो? वज्र हो। किसको कहा जाता है? वज्र कौन लिया होता है, जल्दी बता दो। नेक्स्ट क्वेश्चन लो, नेक्स्ट क्वेश्चन, जिन समस्त पदों में पहला शब्द संख्यावाची हो और उससे समुदाय का बोध होता हो तो उसे क्या कहते हैं? अच्छा, इसके साथ ही आप लोगों को विज्ञान की भी क्लास अब प्रारंभ कर दी गई है, तो आप लोग विज्ञान की क्लास भी समय निकाल करके किया कीजिए। विज्ञान की क्लास अभी जो हो रही है वो साढ़े आठ बजे रात में कल से प्रारंभ हुई है, और चार बजे जो हो रही है आप लोगों को संस्कृत ना, तो चार बजे की आप संस्कृत भी कर, कर लीजिए, साढ़े आठ बजे साइंस भी कर लीजिए। अगर सम, जो लोग साइंस लिए हैं वो, और जो लोग लेखपाल या फिर अदर परीक्षा को भी देना चाहते हैं वो, और जो लोग सामान्य जानकारी रखना चाहते हैं विज्ञान की, वो जरूर थोड़ा सा करेंगे तो धीरे धीरे हो जाएगा। बजरंग बली लिए हैं, बजरंग बली लिए हैं कि इंद्र, इंद्र के हाथ में है वज्र। हम्म चलो इसमें देखो, जिस जिन समस्त पदों में पहला शब्द संख्यावाची हो, उससे उससे और उससे समुदाय का बोध होता हो तो उसे कहते हैं द्विगु, द्वंद्व, कर्मधारय या फिर अव्ययीभाव समास। प्रश्न संख्या बारह में सभी लोगों को आ गया क्या कि जिसके जिसका पूर्व पद संख्यावाची हो उसे द्विगु समास कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लो, जलमग्न, अभी ये क्वेश्चन आया था शायद ना, जलमग्न, बिल्कुल इस क्वेश्चन का उत्तर जल्दी से बता दो। तत्पुरुष समास, क्या? तत्पुरुष समास, ठीक, जल में मग्न, जलमग्न। नेक्स्ट क्वेश्चन लो, ये भी अभी आया था, ये वज्रपाणी कर करके। देखो हम कहे ना कि आज कुछ क्वेश्चन जो है गलती से पेस्ट हो गया है उठ कर करके, गलती से मतलब एक बार हुआ है, एक बार शायद और पता नहीं कैसे दब गया है, अब वो पता नहीं चल रहा था कि कब दबा और कितने उसमें क्वेश्चन चले गए। वज्रपाणी तो हो जाएगा बहुव्रीहि। नेक्स्ट क्वेश्चन लो, देखो फिर से यहीं आ गया, गलत बात। नेक्स्ट क्वेश्चन लो, संख्यावाची है द्विगु समास। आज का कुछ लग रहा है ज्यादा ही पेस्ट हो गया क्या उठ के भाई।
किस वर्ग में रखेंगे? कैसा ये बहुत ज्यादा दिखाई दे रहा है। पैंतीस क्वेश्चन तक तो सही था, पैंतीस क्वेश्चन जब इसमें डाला गया था सही था, ये पंद्रह क्वेश्चन वाले में ही कुछ इधर उधर हुआ है लग रहा है। चलो इसमें भी राजभाषा तीन बार क्वेश्चन आ गया। पंचवटी शब्द में समास होगा, पंचवटी कहीं ज्यादा क्वेश्चन होगा क्या? नहीं है तो सही। पंचवटी शब्द में समास कौन सा बनेगा? पंचवटी भी दो तीन बार आ गया है। पंचवटी तो द्विगु समास बनेगा। क्या बनेगा? द्विगु समास। आ, कि, कितना वट लिखा है? पांच ना, पांच वटों का समाहार। क्या बनेगा? द्विगु द्वंद्व क्या बनेगा इसमें से? प्रश्न संख्या अट्ठारह, उत्तर करो सभी लोग। प्रश्न संख्या अट्ठारह, सभी लोग उत्तर करें। पंचवटी में क्या बनाएंगे? द्विगु बनाएंगे। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ध्यान देना। प्रतिदिनम, जो प्रतिदिन शब्द है, शब्द नहीं शब्द में समास क्या होगा? प्रतिदिन, प्रतिदिनम, दिनम दिनम प्रति, क्या हो जाएगा? दिनम दिनम प्रति, ठीक है, दिनम दिनम प्रति। कहीं कहीं ऐसा रिपीटेड हो गया है, हमको लग रहा है कि आठ दस क्वेश्चन रिपीटेड हो गया है, मैं पहले ही बता दिया था आप लोगों को। प्रतिदिनम दिनम दिनम प्रति, द्विगु कर्मधारय तत्पुरुष अव्ययी भाव समास, तो दिनम दिनम प्रति अव्ययी भाव समास हो गया। अव्ययी भाव प्रति आप अगर उपसर्ग लगाए तब भी आप समझ जाओगे। नेक्स्ट क्वेश्चन लो, जिस समस्त पदों में पहला फिर आ गया यह क्वेश्चन, आगे चलते हैं। वर्तनिक दृष्टि से, अरे सारे क्वेश्चन भी वही हैं क्या? ये भी वही आ गया, हाँ ये सही है। वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द का चयन कीजिए, ठीक, इसको आओ, जो रहेगा इसको हम स्किप कर देंगे। वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द का चयन कीजिए, इसको बताओ शुद्ध करो कौन? टिप्पणी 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 या फिर जो भी है, ए बी सी डी, इसमें से बताओ क्या होगा। आज लग रहा है कुछ कम क्वेश्चन रहेगा फिर, क्यों? क्योंकि कुछ क्वेश्चन रिपीटेड निकल जा रहे हैं इसमें, नींद के झोंके में लग रहा है बन गया। तो क्या हो जाएगा? इस प्रश्न का उत्तर दीजिए जो अभी सामने आपको दिख रहा है, इसमें दीजिए सभी लोग। वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द का चयन कीजिए, कौन सा टिप्पणी सही होगा इसमें से? तेईस नंबर में ध्यान देना, यह जो डी वाला टिप्पणी लिखी गई है यह वाली टिप्पणी बिल्कुल करेक्ट होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आओ, इसमें बताओ कौन सा शुद्ध शब्द होगा इसमें से, इसमें बताओ कौन सा शुद्ध होगा, इसमें बताओ कौन सा शुद्ध होगा। पेपर नहीं, वो जब बन करके आ, आया था तो उसमें से डालने में जो क्वेश्चन का सिलेक्शन होता है उसमें गड़बड़ी हो गई है। आज क्वेश्चन सही है बट वो रिपीटेड कई बार वो आ गया है। जैसे होता है ना, उठा करके कॉपी पेस्ट करो, वर्ड की फाइल पर से इस पे लेके आओ बनाओ, तो उसी में वो कई बार पेस्ट हो गया है, वो गलती से हुआ होगा। इनमें से शुद्ध वर्तनी का शब्द कौन सा? हिरण्यकश्यपु, हिरण्यकश्यपु या इसमें से कौन है? प्रश्न संख्या चौबीस, चौबीस का उत्तर क्या बन जाएगा आपका? ए, हिरण्यकश्यपु, ठीक है, यह करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, फिर से देखो एक क्वेश्चन आया है वहीं, फिर एक आठ लग रहा है आएगा वहीं, मालूम है कुछ गड़बड़ी हुई है। यहाँ पे देखो नशे में लग रहा है बना दिया गया। निम्नलिखित में से कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जा सकती है? मराठी। इसको अभी आप सभी लोगों ने किया, मराठी, मराठी की जा सकती है। अरे वो सारा क्वेश्चन ही बदल गया क्या भाई? ये सब हो गया है, सब हो गया है, ये भी हो गया है। लग रहा है गलत पीडीएफ ही हमको पकड़ा दिए। पंचवटी भी हो गया, एक सेकेंड रुके रहो। हाँ ये देखो ये भी हो गया, पंचवटी फिर से आ गया। ये तो मजाक हो गया जी आज। रुक जाओ दूसरा पेपर ले लेते हैं, ठीक है। ये भी हो गया है, सब क्वेश्चन हो गए हैं और हमको लग रहा है वही सब क्वेश्चन हमको दोबारा बेवकूफ बना कर करके पूरा का पूरा पीडीएफ में एक ही टाइप का क्वेश्चन आ गया है। सब क्वेश्चन वही है, सब क्वेश्चन वही है, मतलब एक टाइप से बेवकूफ बना गया। रुक जाओ, हमको हम दूसरा क्वेश्चन सेट लगाते हैं, ठीक है। हाँ रुक जाओ, रुक जाओ एक सेकेंड, दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं, कोई मिल जाएगा दूसरे वाले में लगा लेते हैं। हरिओम नारायण श्री हरि। आज एक टाइप के क्वेश्चन करवा दें क्या? बहुत सारे क्वेश्चन एक टाइप के, एक ही टाइप का क्वेश्चन, मतलब एक टाइप मतलब एक सब्जेक्ट से, ठीक है, एक सब्जेक्ट से। चलो आज हम सभी लोग कर लेते हैं ना, इस वाले चैप्टर से कर लेते हैं। चलो आज ये वाला क्वेश्चन कर लेते हैं, क्योंकि मिक्स टाइप बनाने में फिर हमको खोजना पड़ेगा कोई सेट, या जो हो, हो चुका है उसमें से लेना पड़ेगा। इससे अच्छा है कि आज आप लोग चैप्टर वाइज कर लीजिए, ठीक, चैप्टर वाइज आज हम करवा दे रहे हैं। एक सेकेंड, हाँ ये सब क्वेश्चन जो रहेंगे ये आप लोग इधर से उत्तर दीजिए क्वेश्चन नंबर वन से, और जो सारी चीजें वो देख ली जाएंगी। अब निश्चित तरीके से अभी वाले में वो मिक्स टाइप नहीं आएगा, बट चैप्टर वाइज क्वेश्चन रहेगा आज का। तो मैं पूरी एक चैप्टर ही लगा दिया हूं, आप इस चैप्टर से क्वेश्चन जो आया है केवल इसको आप करेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन इस वाले में आप लोग ले लीजिए, कृदंत प्रत्यय जो क्या है, कृदंत प्रत्यय किन शब्दों के साथ आते हैं, बनते हैं, इसमें बताओ किसके साथ में लगते हैं ये बताओ, ठीक है। कभी कभी यही होता है, देखो मतलब अपने से अगर पूरी फाइल एक बार पूरा क्रॉस चेक ना किए रहो तो कभी कभी जैसे लगता है कि मेन टाइम पर धोखा हो जाता है, पढ़ाने चलो क्या तो खुलेगा क्या, बताओ। कृदंत, कृदंत जो होते हैं वो किसके साथ लगते हैं, संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया या फिर अव्यय। कृत प्रत्यय से ही कृदंत बनते हैं, तो क्रियाओं से लगते हैं। सभी लोगों का पढ़े होंगे, राइट आंसर जो इसमें आना चाहिए वो क्या आएगा, क्रियाओं से आना चाहिए, ठीक।
नशे में टाइप हो गया। आगे देखते हैं। वे अविकारी शब्द जो दो शब्दों, वाक्यों अथवा वाक्य खंडों को जोड़ते हैं क्या कहलाते हैं? वे अविकारी शब्द जो दो शब्दों, वाक्यों अथवा वाक्य खंडों को जोड़ते हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं? अब चूंकि यह अविकारी है तो जब अविकारी है तो जिसमें विकार नहीं होता है वो सब क्या होते हैं? वो क्या होते हैं बताना? वो तो अव्यय होते हैं ना, अविकारी वाले तो अव्यय होते हैं। क्या होना चाहिए? डी, बिल्कुल सही, वो अव्यय ही होने चाहिए क्योंकि अविकारी है, अविकारी वही होते हैं। आलमारी किस विदेशी भाषा का शब्द है ये बताओ। आलमारी जो है वो किस विदेशी भाषा का शब्द है? अलमारी अंग्रेजी में है, फ्रांसीसी, डच या पुर्तगाली। तो अलमारी जो है वह पुर्तगाली माना जाता है। कहाँ माना गया? पुर्तगाली। ठीक, एक क्वेश्चन देखो कुछ है हिंदी में है, ठीक है। हिंदी उपसर्ग शब्द नहीं है, किसमें हिंदी का उपसर्ग नहीं लगा है? ठीक है, अवान, उनचास, कपूत या उपमा। प्रश्न संख्या चार, चार में क्या होगा? लोग कहेंगे कि बताओ इसमें से किसको कहोगे? अवान, उनचास, कपूत, उपमा। ये उपमा जो है इसमें नहीं लगा है, ठीक, हिंदी उपसर्ग शब्द उपमा नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। संस्कृत उपसर्ग शब्द नहीं है, अनु, अप, ये देखो लाचार, लाचार में जो है संस्कृत वाला उपसर्ग नहीं लगा है, आमरण में है लगा, सब में है लगा, ये सब लगे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द हिंदी, देखो कैसा छपा है, निश्चित तरीके से कुछ न कुछ इसको अभी टेस्ट करने में बहुत ही समय लगेगा, मतलब एक एक ठो अगर छोटा मोटा एरर है, संस्कृत में अभी ये सब एरर नहीं रह गए हैं क्योंकि संस्कृत में हम बहुत ध्यान से पढ़े हैं, सारे स्लाइड को देखे हैं, ध्यान दिए हैं, उसमें मिलाए हैं, उसको जो भी अशुद्धियां थी उसको दूर कर लिए हैं। बट हिंदी में अभी छोटी मोटी अशुद्धियां से देखो हिनंदी लिख दिया गया। उपसर्ग युक्त है, निम्नलिखित में से कौन सा उपसर्ग हिंदी उपसर्ग युक्त है? कपूत, सुशान, सुशासन, संगम और आमरण। तो प्रश्न संख्या छह, अभी पिछले वाले अगर आप लोग क्वेश्चन को देखे होंगे तो इस वाले क्वेश्चन का आंसर जल्दी बता दोगे। ठीक, ये देखो सुसम आय संस्कृत वाले में है, कपूत जो है यहां से आया था, अभी पीछे एक ऑप्शन में था कपूत, ठीक है, तो यह क्या हो गया उपसर्ग, हिंदी वाला उपसर्ग है। नेक्स्ट क्वेश्चन लो, अध्यक्ष या अधिष्ठाता, इसमें बताओ उपसर्ग है। प्रश्न संख्या सात, इस वाले में बताओ उपसर्ग क्या बनेगा, क्या है? हाँ बिल्कुल, हेलो हेलो सुन रहे हैं, उत्तर कीजिए, उत्तर कीजिए। ज्यादा कमेंट पे अभी आज ध्यान नहीं जा पा रहा है, कारण आप लोग समझ ही गए होंगे क्योंकि बीच में कई क्वेश्चन जो है पूरी स्लाइड जो है रिपीटेड वाली मिल गई थी, उससे थोड़ा दिमाग उधर व्यस्त हो गया। इधर देखते हैं, निम्नलिखित में उपसर्ग पहचानिए। अभ्यास, अभिमुख, अभियान। अभ्यास, अभिमुख, अभियान, इसमें कौन सा उपसर्ग लगा है, जल्दी से पकड़ के आप लोग उत्तर करिए।
अभी लगा है, बहुत सही। देखिए अब क्वेश्चन हमको लग रहा है कि समय से जा रहा है। हम्म तो इस प्रश्न का उत्तर कौन कर दिया? सबसे इस प्रश्न का उत्तर कौन कर देगा? डी, अभी लगा है, बहुत सही। अभिमुख, अभियान, अभ्यास, ठीक। तो इस प्रश्न का उत्तर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन में अगर हम लोग चलें तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नी परि ऊन उपसर्ग से संबंधित शब्द है, ध्यान देना ए ऑप्शन रंगा गया यहाँ पर, ए ऑप्शन नीचे होना चाहिए। निबंध परिजन उनतीस, मतलब एक एक कर करके जोड़ना तब समझ में आएगा, नहीं तो नहीं, मतलब पहला पहले में, दूसरा दूसरे में, तीसरा तीसरे में, ये सब उपसर्ग जोड़ो। प्रश्न संख्या नौ, तो यहाँ देखो सम उपसर्ग हो गया, अभी तो है नहीं, यहाँ पर नी दिया गया है, प्र दे दिया इसमें नहीं, नी से निबंध, परि से परिजन, उन से उनतीस, अर्थात ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। अति उपसर्ग का अर्थ क्या होगा? जो यह अति उपसर्ग लगता है इसका क्या, किस अर्थ में आप लोग इसको लोगे? ठीक, चलो देखते रहो। नारायण श्री हरि, जय हिंद, वंदे मातरम, श्री हरि। चलिए तो इस प्रश्न के उत्तर में आप लोग बताइएगा, और शाम को चार बजे संस्कृत की क्लास में आप सभी लोग जरूर उपस्थित रहिए, ठीक है। हाँ तो उसमें जरूर आप लोग उपस्थित रहिए। आप लोग कम उपस्थित थे तो समय से सभी लोग उपस्थित रहे, पता नहीं है लग रहा है सभी लोगों को। निम्नलिखित में कौन सा शब्द अरबी फारसी उपसर्ग युक्त नहीं है? चलो अब इसमें से अरबी फारसी वाला न रहे, इस इस वाले में बताओ अब कौन सा सही होगा तब। तो अरबी फारसी वाला हटाओ, बताओ इसमें से। एक क्वेश्चन छूट गया क्या, डक गया क्या ये वाला क्वेश्चन? अति उपसर्ग का अर्थ है, इसका नहीं बताया, इसका अर्थ बताओ। प्रश्न संख्या दस में पहले अर्थ देख लो। अति मतलब यहाँ पे अधिक से मतलब है, बाहुल्य से, समीपता नहीं, पीछे और कुछ की ओर नहीं, ये सब नहीं, इससे मतलब था। और ग्यारह नंबर के क्वेश्चन में आ जाओ, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में कौन सा शब्द अरबी फारसी उपयुक्त उपसर्ग युक्त शब्द नहीं है? आप इस प्रश्न का उत्तर दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो अरबी फारसी देखो, नाकाम, हम सफर, बेधड़क, ये सब जितने सब अरबी फारसी वाले हैं, ये समवाय, ठीक है, समवाय, तो यह नहीं है ए। निम्नलिखित में प्रयुक्त प्रत्यय युक्त शब्द नहीं है, जिसमें प्रत्यय नहीं लगा हो वो बताओ, ठीक, जिसमें प्रत्यय नहीं लगा है। बोली, भाषा, पिपासा, अंकु। प्रश्न संख्या बारह, थोड़ा सा गहराई में देखना पड़ेगा ना। ये बोली में तो है, बोली में है, ध्यान देना। भाषा में भी आपको पता होगा, भाषा में जब आप व्याकरण पढ़ रहे होंगे तो भाषा में कैसे शब्द की उत्पत्ति हुई और किस तरीके से उसमें हम प्रत्यय जो है लगा, कैसे लगा, ये सब बताए। पिपासा में हिंदी वाली प्रत्यय दिखाई दे रही, अंक में नहीं है, ठीक, अंक में नहीं है और सभी में है।
निम्नलिखित में प्रत्यय युक्त शब्द नहीं है, किसमें प्रत्यय नहीं लगा है? सादर, सावधान, स्वभाव, समझदार। प्रश्न संख्या तेरह, इस प्रश्न का उत्तर जरूर दीजिएगा। इसमें देखो फलदार, समझदार ये सब तो है ना, स्वभाव, हम्म, अब इसमें बताना कि है कि नहीं है। लगाव, बहाव, इसमें भी है, सभी में प्रत्यय है, सादर में नहीं है। ठीक, सादर में नहीं है। मत सोचिएगा दर लगा है, सादर, फादर, तादर, ऐसा मत बनाने लगिएगा उल्टा सीधा, ए में नहीं लगा है। एक उपसर्ग के प्रयोग से बना शब्द है, इक जिसमें लगा उपसर्ग, अनंत, अन्वेषण, अवैतनिक, अपेक्षा। तो प्रश्न संख्या चौदह, ऐसा क्वेश्चन आता है जल्दी समझ में आ जाएगा क्योंकि ये इकलौता अलग अलग दिखाई देगा। तो इक लगा है अवैतनिक, इक इसमें लगा है। प्रश्न संख्या चौदह का उत्तर सी हो जाएगा इसमें। नेक्स्ट में आओ, यह जो है सूत शब्द को स्त्रीवाचक बनाने के लिए किस प्रत्यय का प्रयोग होगा? इसको बताओ, इसमें किस प्रत्यय का हम प्रयोग करेंगे? निश्चित तरीके से क्या हो जाएगा? सूत या सत, सूत लिखा होगा क्या? सूत भी होता है, इसका अर्थ क्या होगा? इसमें जब हम स्त्रीलिंग में बनाते हैं तो कौन सा प्रत्यय लगाएंगे? ई या ई, इक या फिर अ। प्रश्न संख्या पंद्रह क्या बनेगा? वैसे सूत से सूती बनेगा, सूती ना, यह बी वाला करेक्ट बनेगा, या नहीं, या सूतिया नहीं बनेगा, सूतीक नहीं, सूती ई वाला बनेगा, सूती, ऐसे। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, लेखक शब्द के अंत में कौन सा प्रत्यय लगा है? लेखक, इसमें बताओ। यूपी टेट नजदीक है ना, अभी भी करवा देंगे, घबराने की बात नहीं है, क्वेश्चन उसका करवा देंगे, क्वेश्चन करवा देंगे। नमस्ते नमस्ते, कैसे हैं भाई आप? सभी लोगों को नमस्कार। शेयर कम लोग किए हैं, लाइक भी कम लोग किए हैं आज वीडियोस को। चलिए नारायण श्री हरि। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या बनना चाहिए? लेखक, प्रश्न संख्या सोलह, लेखक में क्या बनाओगे? अक लगा है, क्या लगा है? अक, आंख नहीं अक, ए बी इसका गायब है, कुछ भी और जोड़ लीजिएगा, इक उक जो भी है, लेखक अक रहेगा यहाँ पे। इसमें देखते हैं अभिशाप शब्द में उपसर्ग चुनिए। अभिशाप शब्द जो है इसमें उपसर्ग चुनिए, अति, अधि, आ, अभि। अभिशाप, प्रश्न संख्या सत्रह, इसमें उत्तर क्या करोगे? अभि बताओगे। क्या बताओगे? अभि। दुस्साहस, इसमें बताओ उपसर्ग क्या लगा है? दुस्साहस, जल्दी देखो। जय माता दी, जय माता दी, ठीक है। इसमें देखो ठीक है, आगे देखते हैं क्या बन जाएगा। दुस्साहस में प्रश्न संख्या 18 का अगर आप बना रहे हो तो 18 में देखो बनाओ, प्रश्न संख्या 18 में दुस बनेगा। क्या बनेगा? दुस। इतना बात ध्यान दीजिएगा कि किसी भी प्रश्न का उत्तर अगर थोड़ा भी सस्पेंशन होता है तो उसको हम रोकते जरूर हैं। ठीक है, जब हम कंफर्म होते हैं, दिमाग में कोई तरीके से सस्पेंशन नहीं होता, तभी हम उस प्रश्न का उत्तर बताते हैं, अंदाजे नहीं मारते हैं। ठीक, अंदाजे नहीं मारते हैं। अगर थोड़ा भी सस्पेंशन हमको होता है कि इस प्रश्न का उत्तर यह नहीं यह होना चाहिए, तो वहां पे हम जरूर आप लोगों से शेयर करते हैं कि इसका ऐसा नहीं ऐसा हो जाता तो क्या होता। सजावट, इसमें शब्द का प्रत्यय बताइए। हिंदी और संस्कृत में यही एक बहुत बड़ा अंतर है। संस्कृत का प्रत्यय कुछ अलग टाइप से दिखता है और हिंदी में आवट पावट चावट जो भी मिल गया आइन पाइन सब हो जाता है। तो आ, सजावट में बताओ क्या है, आवट आहट या टा, ये इसमें से आप लोग पढ़िएगा, इसमें बताइएगा क्या है। इसलिए थोड़ा सा सरल भी हो जाता है। सजावट आवट लग गया, हो गया सजावट। हम्म, धातु में प्रत्यय जोड़ने से बने शब्द को क्या कहते हैं? मतलब धातुओं से बनने वाले प्रत्यय, धातुओं से बनने वाले जो शब्द होते हैं ना, या उसे जोड़ने वाले जो प्रत्यय होते हैं वो कृदंत कहे जाते हैं, क्रिया से जुड़ते हैं, कृदंत होते हैं। जो शब्दों से जुड़ते हैं वो तद्धित के होते हैं ना, तद्धित होते हैं। या कृत प्रत्यय होते हैं, कृत प्रत्यय से कृदंत बनते हैं। प्रश्न संख्या 20 में उत्तर क्या हो जाएगा? कृदंत। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। छलिया पठनीय व कहानी में कौन सा प्रत्यय है? माने अलग अलग बताना है। छलिया में बताना है अलग, पठनीय में अलग, और यहाँ पर देखो कहानी, कहानी में अलग। हमारे यहाँ पठनीय होता तो अनियर हम लोग लगाते हैं, संस्कृत में क्या लगाते? अनियर। लेकिन अगर हिंदी में है तो क्या लगाओगे? हिंदी में है तो क्या लगाओगे? अनीय में, माने पठनीय में क्या लगाओगे? तो लगाओगे ईय। यहाँ देखो क्या है, यहाँ ऐसे है पठनीय, ईय लगाओगे। अगर यहाँ संस्कृत में होता तो हम अनियर लगाते। छलिया तो क्या होता है, यहाँ देखो रस्व ई के साथ में है तो रस्व ई वाला कहाँ से हो जाएगा? ई। पहले ई देखो इसी एक ही में है, ई यह सही हो जाएगा। और कहानी में आनी, मतलब यह एक ठो पकड़ लिए केवल, अगर उसी सारा काम हो गया। ठीक, छलिया पठनीय कहानी, ईया ई आनी। ठीक है, इस प्रश्न का उत्तर सबको समझ में आ गया। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, 22 नंबर में देखते हैं क्या है। चर्मकार प्रभाकर में कौन सा प्रत्यय स्थित है? चर्मकार और प्रभाकर, ठीक, इसमें बताना चर्मकार और प्रभाकर इन दोनों में अलग अलग बताना इसमें कौन सा होगा। प्रश्न संख्या 22, उत्तर इसमें क्या बनेगा? तो चर्मकार, कार जो लिखा है तो कार हो जाएगा, प्रभाकर कर आ जाएगा, और, और त्वा वान ईया ये सब नहीं है, ये आपका करेक्ट हो जाएगा। ऐसा ऑप्शन दे देता है जिससे कि श्योर उत्तर आने लगता है। ऐसा ऑप्शन दे देते हैं इसमें कभी कभी जिसमें से कि कोई सस्पेंशन ही नहीं होता है कि हाँ इसमें और भी उत्तर हो सकता है या यह हो सकता है या हो सकता है, कुछ नहीं, सीधे आपका आंसर दिखाई देता है कि नहीं, नहीं इसका फलाने नहीं ढकाने ही सही है, वो सीधे सीधे दिखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, खिलाड़ी गमनीय शब्द में कौन सा प्रत्यय है? ठीक, अब सोचो अगर हमारे यहाँ होता है गमनीय तो हम लोग कर देते अनियर प्रत्यय, लेकिन यहाँ पर गमनीय का ईय बनेगा और ईय किसी और में है ही नहीं, केवल एक ही में है। बताओ एक ही पकड़े दूसरा पता नहीं पकड़े नहीं पकड़े, सब सही हो गया, खिलाड़ी आड़ी हो गया। अब ये तर हर नी ये सब कुछ तो मिल ही मिला ही नहीं, तो बी इसका हिंदी का ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से आप सरल कर, सरल है कर सकते हो। गाने वाला लघुत्तर, ध्यान देना, अब लघुत्तर को अगर आप यहां से देख लेते हो तो काम आपका बन जाएगा, चाहे गाने वाला ही देख लो, फिलहाल यहाँ लघुत्तर भी देख लो, किसी एक को देखोगे आपका पूरा आंसर सेट हो जा रहा है। लघुत्तर में है तो ईला कभी नहीं बन पाएगा, लघुत्तर बिल्कुल सही है, यही सही है, ई का और क है ही नहीं। जब तर हो गया तो गाने वाला ये हो गया, अर्थात बी वाला करेक्ट हो गया। देखते ही आप लोग सही कर दे रहे होंगे इसका। तो आगे देखो इसमें क्या होगा, इसमें कौन सा प्रत्यय है, जल्दी जल्दी बताते चलो। प्रत्यय का आपका हिंदी में बहुत सारा क्वेश्चन मैं आपको करवा दिया आज। हम्म आयुष्मान भव, दिग्विजयी भव, चिरंजीवी शशि भव, कीर्तिमान भव। बिल्कुल बिल्कुल आ, अब आज नहीं ऐड करेंगे, पहले आज जो है वो है आ, किसी दिन जो है उसको भी अलंकार छंद रस जो भी है सब करवा देंगे। सबका पूरा पूरा सेटअप बन गया है, कोई घबराने की बात नहीं है, सब कुछ है, प्रैक्टिस करवा देंगे। आज वाले प्रैक्टिस में थोड़ा जो क्वेश्चन मिक्स किया गया था वो सही नहीं मिक्स किया गया था, जिसकी वजह से हम चैप्टर वाइज पे आ गए। खंडहर लुटेरा, अगर आप लोग कहोगे सर हमको चैप्टर वाइज करवा दिए, चैप्टर वाइज भी करवा देंगे। फिलहाल आप ही लोग बोले कि सर जो है प्रैक्टिस में मिक्स में करवा दिए, मिक्स में करवाना स्टार्ट कर दिए हैं। आज जो है किसी कारणवश में आज हम क्या कर दिए हैं, केवल चैप्टर वाइज पे आ गए हैं। खंडहर और लुटेरा ना, इसमें क्या होगा, प्रश्न संख्या 25 में अगर आप देखोगे तो क्या बन जाएगा। अब यहाँ पे लुटेरा तो ऐरा नहीं होना चाहिए, एरा होता तो ज्यादा सही ना, लुटेरा एरा, और यहाँ पे खंडहर ये सही हो जाएगा। ठीक, अब ये सही हो जाएगा। आगे देखते हैं, जो धात जो प्रत्यय धातुओं के अंत में लगते हैं वे प्रत्यय क्या होते हैं, वही कृत प्रत्यय होते हैं। देखो यही क्वेश्चन कई तरीके से आया है, कई तरीके से क्वेश्चन, हालांकि यहाँ पे जब क्वेश्चन कई तरीके से आया तो छपा भी अलग तरीके से, ये ठीक है, लोअर मेन में पूछा है। यह सदाचार में उपसर्ग है, ये क्वेश्चन बढ़िया है आपका, संस्कृत में भी आता रहता है, हिंदी में भी आता रहता है। सभी लोग शेयर भी नहीं कर रहे हो और लाइक तो कोई कर नहीं किया है, नहीं कर दिए हैं, सॉरी कुछ लाइक हो गया है। सभी लोगों को नमस्कार, सभी लोग शेयर करें, ससमय उपस्थित रहा करें, ठीक है। आई बात समझ में, सभी लोग जो है ससमय उपस्थित रहा करें। सदाचार, सदाचार में उपसर्ग कौन सा होगा, सत धन आचार, सदाचार, तो क्या हो जाएगा, सत यहां से हिंदी के अनुसार हो जाएगा, आ अव आचार तो मिल ही नहीं रहा है, उपसर्ग पहले लगता है, तो 27 में इसके हिसाब से क्या हो जाएगा, हिंदी के हिसाब से ए हो जाएगा। और डिटेल पढ़ने के लिए संस्कृत वाली जो डिटेल क्लास है उसको जरूर देखिएगा, उपसर्ग की, प्रत्यय की, समास की, कारक, विभक्ति, सब उसको देखिए, बहुत मजा आएगा, बहुत अच्छे से उसमें करवाए हैं। अतियुक्त में उपसर्ग है, अतियुक्ति, अत्युक्ति तो किससे बना है? अति से बना है। किससे बना है? अति से। ठीक, अति का ई जो है क्या हो गया है? यण संधि में बदल गया है, अत्युक्ति बन गया है। प्रश्न संख्या 28 का उत्तर क्या बन जाएगा? सी। ठीक है, जो लोग संधि करे होंगे वो लोग जानते होंगे कि अति धन उक्ति, और जब इसमें अगर तोड़ेंगे तो त अलग हो जाता है, ई अलग जाता है, ई के बाद में यहाँ पे उ आया है इसलिए यह ई य में बदल गया, यही य में जब उ की मात्रा लग गई तो ये यू हो गया और फिर आगे ती हो गया और त आधा रह गया बेचारा, तो त आधा है, अत्युक्ति बन गया। ठीक है, क्या बन गया? अत्युक्ति। समादर व संरक्षण, इसमें बताओ उपसर्ग है, समादर संरक्षण। प्रश्न संख्या उनतीस, उत्तर क्या बनेगा यहाँ पर? समादर और संरक्षण, दोनों में प्रति वी उ तो है ही नहीं, सम है संरक्षण। जहां पे संस्कृत वाले में भी देखो सन है, सम है, तो उनतीस हो गया। चलिए इसको देख लेते हैं, तीस नंबर का क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर देख लें। इस वाले में प्रतिदिन, प्रत्युपकार, प्रत्युपदेश, इन सब में उपसर्ग कौन सा लगा है? इसमें उपसर्ग कौन सा लगा है? ठीक है, इसमें बताओ कौन सा होगा। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इसमें देखते हैं क्या है, प्रत्युपकार, प्रतिदिन व प्रत्युपदेश। प्रश्न संख्या तीस, उत्तर क्या बन जाएगा? उत्तर यहाँ पे बन जाएगा प्रति। क्या बनेगा? प्रति। ये तीन क्या लिख दिया गया है इसमें, तो तीन फिर कुछ होना ही नहीं चाहिए था ऐसा कुछ। चलिए आगे देखते हैं। उपसर्ग का प्रयोग होता है कहाँ? शब्द के आदि में, माने प्रारंभ में, बिल्कुल सही है, अंत में नहीं, मध्य में नहीं, प्रारंभ में होता है। कहाँ होता है? उपसर्ग शब्द या धातुओं के पहले लगता है, ठीक, और प्रत्यय लगता है बाद में। लो, धातु या शब्द के अंत में जो जोड़ा जाए उसे क्या कहते हैं? उसी को हम क्या बोल रहे हैं अभी अभी? प्रत्यय बोलते हैं। प्रत्यय कहाँ लगता है? धातु या शब्दों के अंत में लगते हैं। सभी लोग उत्तर नहीं कर रहे हैं, केवल बैठ के देख रहे हैं। अभी हम फिर स्लो कराने लगेंगे तो कहेंगे सर फास्ट कराइए, जब थोड़ा सा फास्ट कराएंगे तो आप कहोगे कि सर उसका उत्तर। अब हम चिल्लाते रहें, आप देखो आता है नया क्वेश्चन हमारे सामने है, प्रख्यात, प्रख्यात में प्रयुक्त उपसर्ग कौन सा है? प्र त प्रख आ, जल्दी से बताएं हमारे सर। अरे अभी सब क्या मतलब यार, इतना उच्च उछलने का क्या मतलब है, शांतिपूर्वक ठीक से पढ़ो। प्रख्यात में उपसर्ग जो प्रयुक्त उपसर्ग है, यूज किया गया जो उपसर्ग है वो कौन सा होगा? तैंतीस नंबर के क्वेश्चन में तैंतीस नंबर का उत्तर क्या हो जाएगा आपका? क्या हो जाएगा जल्दी बताओ। त प्रख आत उपसर्ग पहले लगता है, प्र लगा है, क्या लगा है? प्र, ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का उत्तर आप लोग बताते रहो, क्वेश्चन हिंदी में है, अच्छे से पढ़ लो, ठीक है। हम्म, खर में कौन कौन आते हैं? खरो भी, खर प्रत्याहार होता है और खरो विवारा श्वासा घोषास जो आप पढ़ रहे हैं, खर में एक वर्ण आते हैं वर्गों के प्रथम और द्वितीय, ख फ छ ठ थ च ट त व क प य स स स र ह ल, तो स स स र त खर में आते हैं, ठीक।
आगे समझ में, वो खर एक प्रत्याहार है। आगे चलिए देख लेते हैं। तो प्रति, यहाँ प्रति उत्पन्नमति, अब यहाँ इसमें उपसर्ग देखना है तो प्रति ही लगा होगा, प्रति का ही ई य में बदला है, प्रति उत्पन्न ऐसे हुआ। ठीक, प्रश्न संख्या यह चौंतीस, चौंतीस का हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, पैंतीस में देखते हैं। गमन शब्द को विपरीतार्थक बनाने के लिए आप किस उपसर्ग का प्रयोग करोगे? गमन का। ठीक है, इसमें बताओ प्रश्न संख्या पैंतीस, गमन शब्द को विपरीतार्थक बनाने के लिए उपगमन या आगमन या प्रतिगमन या अनुगमन, क्या इसमें से गमन के साथ में क्या लगाओगे ज्यादा सही रहेगा? गमन माने एक तरीके से जाता है वाले अर्थ में ना, गच्छति से गमन, और आगमन माने आने वाले के अर्थ में होगा। ठीक, वैसे कुछ लोग कहते हैं कि गच्छति प्रति गच्छति, <laughs> ऐसा नहीं, यहाँ पे लगाओ आगमन ज्यादा सही रहेगा। तो यह आगमन मतलब आना, आने के अर्थ में हो गया और गमन जाने के अर्थ में हो गया, तो यह बी वाला हो जाएगा। यहां देखना छत्तीस में निर्वासित में प्रत्यय कौन सा होगा? प्रत्यय पूछे उपसर्ग नहीं पूछे है ना। निर्वासित, इसमें बताओ कौन सा बनेगा? निर्वासित, ये क्वेश्चन पूछ दिए, इसमें प्रत्यय। ठीक है, हाँ, तो इस क्वेश्चन का उत्तर बताएं सभी लोग, इसमें बताएं। निर्वासित, इक नी सित इत, तो छत्तीस नंबर में क्या आ जाएगा? निर्वासित इत यहाँ पर, ठीक, यह वाला। अगर यहीं पे अगर उपसर्ग वाला भी एक ठो यहाँ पे अगर लिख देते हैं ना तो लोग गलती से निर लगा देते हैं, क्योंकि उनके दिमाग में आता है कि उपसर्ग और पढ़ते हैं भले से हैं आप प्रत्यय, एक आध बार हमसे हो जाता है। यहाँ लिखा होता है क्या उपसर्ग, और हम झटके में लिखा होता है प्रत्यय, और झटके में हम पहले उपसर्ग मिल गया, हम सोचते हैं हाँ हाँ निर, निर, निर्वासित में निर है, कट से लगा दिया, लेकिन ध्यान रहिए इसमें प्रत्यय लिखा था। ऐसा होता है जल्दबाजी में, जल्दबाजी इसलिए नहीं करना चाहिए, आसानी आराम से। लेखक शब्द के अंत में कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है? लेखक, अभी आज ये क्वेश्चन आया है, लेखक में बताओ कौन सा होगा, कौन सा होगा? अक है, क्या लगा? अक, लेख से लेखक। अनुज शब्द को स्त्रीवाचक बनाने के लिए किस प्रत्यय का प्रयोग करोगे? अनुज को। प्रश्न संख्या अड़तीस, ठीक, एक दो क्वेश्चन और करेंगे। आ लगाएंगे, बहुत सही, अनुजा हो जाएगा, क्या हो जाएगा? अनुजा, ठीक, अनुजीय, अनुजिक, अनुजी नहीं, अनुजा, ए सी, बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आ गया फिर से यहाँ पे देखो, कुछ लोग या देखो यहाँ पे सुत है, क्या है यहाँ पर? सुत है, वहां पे सूत था ना, वहां पे सूत था, वो दूसरा था, यहाँ पे क्या लगाओगे? सुता। इस सुत वाले में क्या लगाओगे? सुत था, इसमें जब आ लगाओगे तो क्या हो जाएगा? सुता। यह यह दूसरा है, वहां पे वो दूसरा छपा था, ठीक, यहां पर आ लगा देना ना, क्या हो जाएगा? सुता।
और या इस वाले सूत का क्या कैसे बनेगा? ये जो सूत था, सूत सूत अ, फिर सूत, अब यह यह सूत कैसे स्त्रीलिंग होगा? ये पीछे एक क्वेश्चन आया था इसमें, हालांकि वहां पे यह ऐसा नहीं था, इसलिए हम उसको दूसरा वाले में लगाए थे, दूसरा पढ़े तो हमको लगा इसका हो सकता है अर्थ भाई हिंदी शास्त्र में कुछ और भी होता होगा। फिलहाल यह सूत होता है तब यह सूता बन जाता है, ध्यान देना। इस सूत के साथ में आ जोड़ते हैं सूता, ठीक, ये होता है। किसके अर्थ में आता है भाई यह? पुत्री के अर्थ में, तो यह हो जाता है आ। चालीस का और अंतिम क्वेश्चन अभी का, स्पृश्य शब्द को विलोमार्थक बनाने के लिए किस उपसर्ग का प्रयोग करेंगे? हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल, नहीं नहीं वहां दूसरा था, वहां दूसरा छपा था, हम उसको देखे थे। यह पुत्री के अर्थ में होता है, हम्म, यह यह सूता है, वहां पे कुछ मिस्टेक छपी होगी, या तो फिर या तो फिर सूत सूत, हालांकि वहां ऐसे छपा था, एक चीज हमको तो याद है सूत, तो उसमें सूत से हम अ में जोड़ दिए थे, आ कोई ऑप्शन भी साथ नहीं था क्या? फिलहाल अगर यह वाला सूत है तो सूत से सूता बनेगा, ठीक, पुत्र से पुत्री, या तो फिर वो क्वेश्चन ही वहां पे गलत छपा है, ये मान के चलो, ठीक। पीछे हम बताए हैं कि हम संस्कृत से हिंदी में धीरे धीरे आए, और हिंदी में बहुत सारी सी नहीं है कि बहुत सारे शब्दों का मतलब हमको पता हो। कभी कभी हमको लगता काटने, किसी भी उत्तर को काटने के लिए कम से कम पर्याप्त ज्ञान हो, तर्क हो, ठीक, ऐसा होना चाहिए। इस प्रश्न से यहाँ डी इसका ऑप्शन ही गायब है। प्रश्न संख्या चालीस, इस प्रश्न का चालीस का उत्तर आप लोग जरूर करना। फिलहाल स्पृश्य में अस्पृश्य बना दोगे, अनुस्पृश्य नहीं अस्पृश्य बना दोगे, ज्यादा सही हो जाएगा। वहां वो ये सूत का सूता ये सही है। देखो पढ़ते ही दिमाग पे आ जाता है कि हाँ क्या सही है ना, ऐसा आ जाता है। चलिए तो अभी के लिए बस इतना ही। वहां सूत ही लिखा था, देख लेते हैं, हम देखें तो देख लेते हैं, हो सकता है कि वहां पे क्या हो, कौन सा क्वेश्चन नंबर था। लेकिन अब क्वेश्चन बस, अब आगे क्वेश्चन नहीं करवाएंगे, देख लेते हैं, हो सकता है कि वहां पर कुछ हमको तो लगा है कि वहां पे कुछ अलग था, इसलिए मैं उसको बहुत ज्यादा उसमें नहीं लिया। और मेरे सामने देखो, जब हम जो पढ़ते रहते हैं, कहीं किताब में पढ़े होते हैं, बस उस दिमाग पे हमारे गूंजता रहता है कि नहीं इसको इसी तरीके से ले लेना है, ठीक। क्वेश्चन नंबर बोल देते तो जल्दी से मिल जाता किस क्वेश्चन पे था वो, ठीक। क्वेश्चन नंबर अगर बोल देते आप तो ज़्यादा सही था। सूत का सूता बना लेते हम भी, देख लेते। हाँ यहाँ पे था, देखो यहाँ पे, यहाँ पे गलत छपा होगा या तो यहाँ देखो ना तो ऑप्शन ही मिल रहा है ना तो यह मिल रहा है, तो इसलिए सूत जो था सूती से हम यहाँ पर मिलाए हैं। और हमको लगता है आप भी खोजिएगा वहां पे, वह ये दूसरा है वह दूसरा है, एक बार देखना फिर से मिलाना, एक बार देखना।
हमको लगता है कि यह सूत जो है सूती से मिल जाएगा, ये सही है। ऑप्शन के हिसाब से यहाँ पे तो हमारे हिसाब से तो यहीं बैठना चाहिए था बी। फिलहाल आप देखो, और वहां पे क्या था, वहां पे देख लो दूसरा था, वहां पे देख लो दूसरा था। और ये यूपी टेट 2014-18 में है, देख लेना एक बार, 2014 या 18 में छपा होगा, 14 में भी है 18 में भी है। हिंदी का पेपर खोल लेना और देख लेना उसमें क्या छपा है, फिर हमको भी बता देना, ठीक। हमारा नंबर तो आपके पास है ही, सभी के लोग पास में है, तो जरूर बताना हमको, ठीक है। जिसके पास नहीं है वो लोग जरूर लेकर के जरूर बताएं। जब कब इस वाले क्वेश्चन का अगर किसी क्वेश्चन विशेष में अगर कोई ज्यादा सस्पेंशन है तो आप लोग हमको, हमको केवल संपर्क करने के लिए ध्यान देना, सभी काल या कुछ नहीं, हम अभी इरेज कर दे रहे हैं। आप लोग सीधे सीधे इस पे उस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट लेकर करके या उसका जो पर्याप्त आंसर जो रहता है उसको लेकर के आप हमको भेजेंगे और अपना नाम और स्टेट डिस्ट्रिक्ट जरूर बताएंगे, नहीं तो हम नहीं समझ पाएंगे कि आप कहाँ से हैं और कौन हैं और किस पर्पज से भेज रहे हैं, क्या कर रहे हैं। तो जरूर आपको जरूर भी जब भी भेजिएगा तो व्हाट्सअप करते वक्त में आप इसको, इस बात को ध्यान रखना, क्वेश्चन को और इसका। कल कोई एक क्वेश्चन लास्ट में पूछा था जिसमें वो तत्पुरुष समास था, जब हम क्लास जब सेशन ऑफ करने लगते हैं तब आप लोग क्वेश्चन पूछते हैं, जब तक समय देते हैं तब आप करते नहीं हैं, ठीक है। तो जो भी हो डिस्ट्रिक्ट और नाम जरूर बताना, और नाम अपना घर का, पंचायत का, यहाँ का वहाँ का उल्टा सीधा ना बताना, जो हम यहाँ पे नाम चल रहा है वही बताना, अदरवाइज हम जान नहीं पाएंगे। पहले यही नाम बताना, उसके बाद ही हम समझ पाएंगे कि हाँ फलाने हो ढिकाने हो। कई बार लोग मैसेज करते हैं, उनका गजबे नाम होता है। चलिए देखते हैं क्लास की टाइमिंग और अब कितने बजे हो सकती है। एक क्लास की टाइमिंग चेंज होती है, दूसरे दूसरे क्लास टाइमिंग चेंज होती है, तीसरे। अब देखते हैं कितने बजे पॉसिबल हो सकता है। सभी लोगों से जब क्वेश्चन पूछा जाता है तो आप लोग बताते नहीं हो कि कितने बजे क्लास ली जाती है। नेक्स्ट टाइम चार बजे हम लोग पढ़ेंगे संस्कृत की क्लास आज, ठीक। चार बजे भी चल रही है, देखते हैं अब चार बजे के बाद कब होता है। हमारे यहाँ अभी थोड़ी सी इंटरनेट में शाम को ज़्यादा दिक्कत आ जाती है, अदरवाइज मैं पाँच बजे छः बजे क्लास लिया करता। अभी मेरे यहाँ दूसरी लाइन अभी पड़ रही है, हो सकता है कि वो अगर स्टार्ट हो जाए तो पाँच छः बजे फिर चाहे जब हम ले सकते हैं, अदरवाइज दिन में या तो फिर शाम को कम से कम तीन चार घंटे मेरे यहाँ कनेक्टिविटी नहीं रहती है। वो करीब आठ साढ़े आठ बजे के आसपास फिर सही होता है धीरे धीरे, फिर पूरी रात सही रहता है, पूरे दिन सही रहता है। ये शाम के टाइम में पाँच बजे के बाद में करीब आठ नौ बजे तक दिक्कत करता है, इसीलिए मैं शाम को टाइम में इसको छोड़ के और क्लास ले लेता हूँ। तो अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट।